नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं फर्स्ट नवंबर 2024 के बारे में। 1 नवंबर 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी और क्या रहेगा आज का एंजल नंबर, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बनाएंगे, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। आप सभी को दिवाली के त्योहार की बहुत बहुत शुभकामनाएं। कुछ लोग दिवाली के त्योहार को या दिवाली में लक्ष्मी जी की पूजा को थर्टी फर्स्ट की नाइट को करने वाले हैं और कुछ लोग फर्स्ट की इवनिंग को करने वाले हैं। आप सभी अपने हिसाब से, अपने पंचांग के हिसाब से, अपने कल्चर के हिसाब से पूजा कर सकते हैं। मकसद सबका एक होना चाहिए कि लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना, भगवान से आशीर्वाद प्राप्त करना और अपने घर में सुख शांति बनाए रखना, अपने घर में सुख और समृद्धि को लेकर के आना। तो इसीलिए ये आप दिमाग में असंतुष्टि मत रखिए कि हम पूजा सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। जरूरी है कि आप पूजा करें। अगर आपको किसी भी तरह का कोई डाउट होता है तो मेरा सजेशन रहेगा कि आप थर्टी फर्स्ट को भी पूजा कर लीजिए, आप फर्स्ट को भी पूजा कर लीजिए। दो दिन पूजा करने पर भगवान नाराज नहीं होंगे, भगवान परेशान नहीं होंगे। वैसे शास्त्र सम्मत अगर बात करी जाए तो थर्टी फर्स्ट की इवनिंग को पूजा जो है वो ज़्यादा प्रभावी और ज़्यादा सटीक बैठती है, मैं ये कहूँगा। ये नहीं कहूँगा कि फर्स्ट की पूजा गलत है, बट ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आप कंपेयर करें थोड़ा सा भी तो थर्टी फर्स्ट की इवनिंग जो है वो हर तरह से पूजा में फिट बैठती है, हर तरह से पंचांग के मुहूर्त और खासकर दिवाली के अमावस्या की रात्रि को जो लक्ष्मी पूजन का जो मुहूर्त होता है उसमें बिल्कुल फिट बैठती है। यहाँ पर अब हम बात करने वाले हैं फर्स्ट नवंबर के बारे में। फर्स्ट नवंबर जब सूरज उदय होगा तो अमावस्या की तिथि के साथ उदय होगा, नए महीने की शुरुआत रहेगी, शुक्रवार का दिन रहेगा। बहुत ही ज्यादा अद्भुत संयोग यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब देखिए, जब भी कोई मुहूर्त निकाला जाता है या कोई तिथि देखी जाती है तो उसमें दो इक्वेशन बनती है। फर्स्ट है देव कार्य मुहूर्त और सेकंड है पितृ कार्य मुहूर्त। अमावस्या में खासकर इसे विशेष तौर पर देखा जाता है। अमावस्या में थर्टी फर्स्ट की नाइट और इवनिंग का जो समय रहेगा ये देव कार्य अमावस्या कहलाएगा और फर्स्ट नवंबर 2024 का जो सुबह का समय रहेगा इसे पितृ कार्य अमावस्या में काउंट किया जाएगा। इसीलिए हर अमावस्या पर हम अपने पितरों को, अ, तर्पण देते हैं, पितरों की शांति के लिए प्रयास करते हैं, पितरों को प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं, उनके नाम से दान पुण्य करते हैं और अपने जीवन की समस्याओं को समाप्त करने के लिए पितरों से प्रार्थना करते हैं ताकि वो हमारे, अ, जीवन को अच्छा बनाने में हमारी मदद करे और हमारे घर में सुख शांति का वास हो।
तो आप सभी के पास एक और मौका है, फर्स्ट नवंबर 2024 को आप सभी अपने घर में धूप ध्यान कर सकते हैं। अपने पितरों के लिए थोड़ा सा श्राद्ध तर्पण यहाँ पर कर सकते हैं। अपने पितरों के लिए धूप लगा करके, उनके पसंदीदा भोजन को बना करके, ब्राह्मण भोज करा करके आप सभी अपने पितरों से अच्छा आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। बहुत अच्छा संयोग यहाँ पर देखने को मिल रहा है, बहुत बड़ा मौका यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस वजह से आप सभी को अमावस्या की इस सुबह का बहुत बहुत आप कह सकते हैं कि फायदा उठाना चाहिए। कार्तिक मास चल रहा है, कार्तिक मास की अमावस्या है, बहुत बड़ी अमावस्या मानी जाती है। सुबह जब आप उठते हैं, उठते ही आप सभी को क्या करना है, जल्दी उठ जाना है तो, और उठने के पश्चात नहाते समय पानी में गंगा जल मिला करके स्नान करिए, आप सभी के लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसी के साथ साथ सुबह सुबह उठ करके स्नान करने के पश्चात सूर्य देव को जल जरूर अर्पित करें। ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप जरूर करें, यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और मौका अगर मिल पाए तो घर के आसपास कोई भी शिव मंदिर हो तो वहां पर जाकर के दर्शन जरूर करें, ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करें, ये भी आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में आप सभी एक आटा लीजिएगा, थोड़ा सा उसे हल्का सा भून लीजिएगा, उसमें थोड़ी सी चीनी मिला दीजिएगा और उस मिश्रण को अपने घर के आसपास कोई पीपल का पेड़ हो, कोई दूसरा पेड़ हो, बरगद का पेड़ हो या कोई भी अन्य पेड़ हो, वहाँ पे थोड़ा सा बिखेर दीजिएगा ताकि जो छोटे-छोटे जीव जंतु हैं उन्हें भी आप खाने के लिए कुछ दे पाएँ, उनके लिए भी आप कुछ अच्छा कर पाएँ और उनसे भी आप एक अच्छा आशीर्वाद प्राप्त कर पाएँ। तो ये छोटा सा उपाय आप उनके लिए कर दीजिएगा ताकि आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी। घर के आसपास कोई पीपल का पेड़ है तो उसमें कच्चा दूध आप जरूर चढ़ाएं, जल आप जरूर चढ़ाएं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए तीन परिक्रमा अगर कर पाएं तो जरूर करिएगा, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और भगवान विष्णु की कृपा बनी रहेगी और किसी भी तरह की दिक्कत परेशानी आपको जीवन में देखने को नहीं मिलेगी। आज के दिन में देखिए नए महीने की शुरुआत हो रही है और नया महीना खुशियों वाला महीना होना चाहिए, तो इसके लिए आज प्रसन्नता के साथ रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आज के दिन में अपने आप को खुश रखने के लिए आप सभी हल्दी का टीका अपने माथे पर ज़रूर लगा दीजिएगा और अपने आप को पूरे दिन शांत रखिएगा, क्योंकि त्यौहार का सीजन चल रहा है। डेफिनेटली परिवार के साथ समय बिताएं और अपने त्यौहार को और अच्छा बनाने का प्रयास ज़रूर कर लीजिएगा। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई बड़ी ब्लेसिंग्स मिल सकती है, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। बहुत रेयर ऐसे मौके मिलते हैं, बहुत रेयर ऐसा ग्रहों का कॉम्बिनेशन बनता है जब इस तरह का संयोग बन जाए और ऐसी परिस्थिति में आप सभी को रुके हुए काम बनाने का मौका मिलता है। आप सभी अगर शादी नहीं हुई तो शादी कर सकते हैं और पारिवारिक जीवन में अगर कोई मतभेद है तो उसे खत्म करने का प्रयास भी यहाँ पर ज़रूर कर सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो आपका साल अच्छा जाएगा एंड कुछ अच्छी न्यूज़ इस साल में कई बार आपको देखने को मिल सकती है। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं।
आज के दिन में एंजल नंबर की यहाँ पर बात करें तो महत्वपूर्ण नंबर जो आपके लिए रहेगा ये रहेगा eight five six six nine, eight five six six nine. इस नंबर को आप कम से कम 11 बार आज के दिन में रिकॉल ज़रूर करिएगा। ये नंबर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, बहुत अच्छी पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी और आपके आसपास का माहौल काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनता हुआ नजर आएगा। आज के दिन में कलर कॉम्बिनेशंस की यहाँ पर बात करें तो सबसे अच्छा कलर जो आज रहेगा पर्पल कलर रहेगा। पर्पल कलर आज के दिन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, या फिर पिंक कलर का भी आप आज इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा और पॉजिटिव कलर रहेगा। दोनों में से कोई भी कलर अपने आसपास रखें और उसे देखने का प्रयास करें, आपको अच्छे रिजल्ट ज़रूर ज़रूर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आज के दिन में अगर देखा जाए तो वैसे देखिए राशि, नंबर और अल्फ़ाबेट की मैं बात आज नहीं कर रहा, क्योंकि सारी राशियां अच्छी, सारे नंबर अच्छे, सारे अल्फ़ाबेट अच्छे। आज त्यौहार का समय है तो अपने आप को पॉजिटिव मान के चलें, वैसे ही दिन और ज़्यादा अच्छा चला जाएगा। उपाय मैंने आपको बता दिए, ये उपाय आप ज़रूर कर लीजिएगा, इससे आप सभी को अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे और किसी भी तरह की नेगेटिविटी आपके आसपास नहीं रहेगी। इसके अलावा अगर कोई भी चीज़ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कोई भी चीज़ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। एक बार फिर से आप सभी को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। ईश्वर से प्रार्थना करता हूं आप सभी के घर में माता लक्ष्मी जी का वास रहे, आप सभी अच्छे से अपने घर में पूजा अर्चन करते हुए माता जी से आशीर्वाद प्राप्त करने की कोशिश ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ पटाखे जलाते समय थोड़ी सी सावधानी ज़रूर रखिएगा, बच्चों को किसी तरह की कोई चोट खरोच ना लगे, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा WhatsApp पे। आगे की सारी जानकारी आपको WhatsApp पे ज़रूर मिल जाएगी। धन्यवाद।